तो दोस्तों ये है मेरे पास Samsung M30S जी हाँ बहुत ही पुराना मोबाइल है मेरा 7 Samsung M30S और Samsung इस फोन पे अब तक चो है support प्रोवाइट कर रहा है which is so good to see तो सबसे latest support है इसका update एक आया हुआ है देख लेते हैं कि क्या update है और इस update में आपको क्या-क्या मिल जाता है settings में जाना है आपको अब तक तो शायद update का idea हो चुका होगा यहाँ जाने के बाद software update वाले section में आपको दिख जाएगा एक N लिखा हुआ which means software update आपका नया आया हुआ है यहाँ क्लिक करने के पाद download and install पे आपको क्लिक करना है और देखेंगे यहाँ पे नया update आ चुका है और 729 MB की file है और security patch है 1st September 2021 बहुत ही बढ़िया बात है कि Samsung अब तक इस phone में support provide कर रहा है generally manufacturers करते नहीं है इतने पुराने phones में anyhow इसको कर लेंगे update और दिखाता हूँ आपको इसके top कुछ features जो की हमें मिले हैं M30S के इस वाले September update के साथ download फ्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपका download start हो जाएगा let the download complete phone reboot हो जाए और उसके बाद मिलता हूँ आपको नए वाले features के साथ तो दोस्तों यह phone हो चुका है update और कुछ ऐसा दिख रहा है UI में तो खेर कोई फर्क नहीं पड़ा है बट सबसे बड़ा फर्क जो मुझे लगा है Samsung ने दिया है वो है Samsung Pay Mini जी हाँ Samsung Pay Mini का support अब आपके M30S जो की comparatively काफी पुराना phone है उसमें आ चुका है और उसके बाद आप इसको use कर सकते हैं एक file size है 38MB वो आपको download करनी पड़ेगी वो download करने के बाद आप अपना Samsung Pay Mini easily use कर सकते हैं तो finally Samsung Pay Mini है वो आचुका है M30S में तो ये एक अच्छी चीज मुझे लगी इस वाले phone में because generally क्या होता है न इतने पुराने phone में कोई भी manufacturer इतने updates नहीं देता है तो Samsung ने दिया है which is a very very good thing और मुझे लगता है Samsung इस वाले phone को आगे भी काफी support करने वाला है तो ये Samsung Pay Mini का file हो चुका है install और इसको कुछ permissions आपको देने पड़ेंगे और ये हो चुका है Samsung Pay Mini आपका install जो की बहुत ही अच्छी बात है आपको यहाँ पे अपना UPI ID आप join कर सकते हैं और उसके बाद आप easily Samsung Pay Mini को use कर सकते हैं दूसरा feature जो मुझे लगा अच्छा है वो ये है जैसे कि कोई भी number आप dial करते हैं उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे तो एक video call का जो button है वो आया हुआ है अब मुझे याद नहीं है पहले ये था कि नहीं मुझे ये चीज नहीं दिखी तो मुझे लगा कि शायद ये एक नया feature है आप लोगों को बता दूँ अगर पहले से था तो I am sorry दोस्तों बट मुझे जहां तक लगता है वो यही है कि ये Google DO का button है और आप इसके थूँ call कर सकते हैं अपने दोस्तों को अपने contacts को next feature जो मुझे लगा एक बहुती interesting feature है आप लोगों को बता दूँ वो है अगर आप gallery पे जाओगे यहां पे three dots पे click करओगे और जाओगे settings में तो यहां पे अब आपको मिल जाता है something called full screen scrolling अब full screen scrolling को आप कर दीजे enable उसके बाद आप कोई भी photo scroll कर सकते हो पूरे screen को use कर तो य एक अच्छा feature है मिन छोटे-छोटे features Samsung अपने phones में add करता रहता है जिसकी वज़ए से आपका phone जो है कहीं ने कहीं fresh feel होता रहता है एक और चीज जो है यहां पे three dots पे दुबारा आप click करोगे suggestions करके एक option है यहां पे जाओगे तो यहां पे आपको दिखाएगा delete low quality pictures और या clear out old documents तो यहां पे space आप free कर सकते हो just in case अगर आपके phone पे gallery की वज़ए से because हम सब के phones में gallery ही maximum space लेता है तो उसकी वज़ए से काफी जो है हमारी memory भर जाती है तो यह एक option है delete low quality pictures और clear out old documents तो यह दोनों options यूज़ करके आप जाके choose करोगे इन पे भरोसा नहीं करते हैं directly phone पे कि आपने click किया और delete कर दिया आप जाए एक एक चीज़ पे देखिए उसके बाद ही select करके उसके बाद delete कर सकते हो to free up your memory space एक और च जाएंगे नीचे storage में और यहाँ पे 11.0.15.99 version अपडेट कर दिया गया है अब features तो ऐसे कुछ जुड़े नहीं है camera में बट कहीं न कहीं versions जब update करता है कोई भी manufacturer तो कहीं न कहीं जो है efficiency बढ़ जाती है आपके उस particular app की तो I hope की camera app की efficiency बढ़ गई हो अब image quality में कोई सुधार आया है कि नहीं उसके लिए मुझे अलग से एक चोटी सी वीडियो बनानी पड़ेगी after I click some pictures with the new updated camera of the Samsung M30s अगला feature जो of course मेरे पास देखने को नहीं मिला है बट मैंने जितना research किया है उसके हिसाब से सब को मिला हुआ है because उसके लिए आपको एक SD card install होना चाहिए उसमें क्या होता है आप अपने apps को move कर सकते हैं अपने SD card में या SD card से कोई app आप वापस move कर सकते हैं अपने internal memory में करोगे तो यहाँ पे इस जगह पे एक change करके एक button आना चाहिए जिसकी वज़े से आप उस वाले particular app को अपने memory card में डाल सकते हो या memory card से अपने internal memory में डाल सकते हो so that आपका जो space है space management overall सही हो तो काफी apps यहाँ पे चोटे चोटे अपडेट किये हैं camera का version update हुआ है phone का version update हुआ है messages का version भी जो है Samsung ने update किया है तो चोटे चोटे अपडेट यह बहुत जरूरी है to make your phone function efficiently और मैं खुश हूँ यह जानके कि Samsung ने अपने पुराने phone के users को भी ध्यान में रखा है I don't think जादा manufacturers ऐसा करते हैं but एक 3-4 साल पुराने phone को भी अगर Samsung एक importance दे रहा है उसका मतलब यह है कि आप Samsung के phones मुझे ऐसा लगता है आराम से बिना किसी चिंता के खरीद सकते हो तो यह छोटा सा वीडियो था दोस्तों छोटा सा अपडेट जो यह आया है वेल छोटा सा तो नहीं है 729 MB का अपडेट है बर जिसकी वज़द से आपके phone में काफी छोटे छोटे नए features Samsung ने जोड दिये हैं तो मिलूँगा बहुत जल्द एक और नए वीडियो में फिलहाल अगर आपने अपडेट नहीं किया है तो जरूर कर लिजिए because phone is running smooth और काफी पहले से smoothness हो गई है M30S अब वो laggy phone नहीं रहा जो Android 11 के just बाद हो चुका था So thank you guys and girls और मिलूँगा बहुत जल्द एक और नए वीडियो में